हेलो दोस्तों, welcome to my channel Anam Logic. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप किस तरीके से Instagram के ऊपर वेरिफिकेशन बैच ले सकते हो। वेरिफिकेशन बैच का मतलब होता है दोस्तों ब्लू टिक। ब्लू टिक आप Instagram पे कैसे हासिल कर सकते हो, ये यूट्यूब पे भी होता है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको Instagram में बताऊंगा कि कैसे आपको फॉर्म को सबमिट करना है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको इसमें लगने वाले हैं। ये पूरा प्रोसेस आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे भी इसकी भी कुछ क्राइटेरिया होती है, जैसे कि एक हज़ार इसके फॉलोअर्स होना ज़रूरी है, ऐसा कुछ क्राइटेरिया है, मुझे नहीं पता है, लेकिन ये रियान सिद्दीकी जी का अकाउंट है तो इनको मिल गया है, तो मैं इनके इसकी इनके जो अकाउंट है उसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। चाहे तो आप इनको फॉलो भी कर सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको तीन काम करने हैं। सबसे पहले तो मेरे चैनल Anam Logic को सब्सक्राइब करना है, दूसरा नोटिफिकेशन बेल के बटन को दबाना है ताकि नई वीडियो का अपडेट आपको मिले, तीसरा आपको तीन लाइन के बटन के ऊपर चला जाना है, उसके बाद आपको सेटिंग में चला जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अकाउंट का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे सिंपल से आपको अकाउंट में चला जाना है। अकाउंट में जाने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल आपको कर लेना है। यहाँ पे आपको इसको रिक्वेस्ट जो वेरिफिकेशन जो लिखा हुआ है ना, इसके ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए लास्ट में जो चौथे नंबर का, लास्ट में चौथे नंबर का रिक्वेस्ट वेरिफिकेशन का एक आ, आपको मिल जाएगा। जिसको नहीं मिल रहा है वो अपडेट कर लीजिए, और जिसको मिल गया है तो समझ लीजिए उसकी जो क्राइटेरिया है वो कंप्लीट हो गई है, इसके लिए रिक्वेस्ट वेरिफिकेशन का फॉर्म उसको दे दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए यूज़र नेम तो ऑटोमेटिकली आ जाता है, यहाँ पे आपको फुल नेम डालने का, और यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइप में आपको कोई भी एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे डालना है। यहाँ पे कैटेगरी, कंट्री, फिर उसके बाद ऑडियंस, वो सारी चीज़ें आपको सिलेक्ट करना है। वो सारा फॉर्म मैं आपको यहाँ पे फिल करके बताऊंगा अभी। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट टाइप में देखिए ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, पासपोर्ट चाहिए, नेशनल आइडेंटिफिकेशन कार्ड चाहिए, टैक्स फाइलिंग वगैरह चाहिए, तो ये सारी चीज़ें आप डॉक्यूमेंटेशन में आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इनका पूरा नाम यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे रियान सिद्दीकी जी करके मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे नेशनल आइडेंटिफिकेशन कार्ड में मैं आधार कार्ड को क्या करता हूँ, यहाँ से सबमिट कर देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों ऐड फाइल के ऊपर अगर आप जाते हो ना, तो यहाँ पे देखिए आप या तो आपने जो डॉक्यूमेंट है उसका फ़ोटो भी खींच सकते हो, या तो आप ओपन करके फ़ोटो जो आपकी गैलरी में है वो डायरेक्टली भी यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। तो मेरी गैलरी में मेरे उसकी रियान रियान सिद्दीकी जी के आधार कार्ड की फ़ोटो है, तो मैं यहाँ पे ओपन फ़ोटो के ऊपर क्लिक कर दूँगा और यहाँ से क्या करूँगा, इनका जो आधार कार्ड है वो यहाँ पर मैं डाल दूँगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने आधार कार्ड यहाँ पर सबमिट कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आने के बाद है ना आपको है ना कैटेगरी पूछेगा, तो सिंपल सा आपको कैटेगरी यहाँ पे डाल देना है कि इनकी कौन सी कैटेगरी है, जैसे कि न्यूज़ हो गया, स्पोर्ट्स हो गया, गवर्नमेंट्स हो गया, फिर म्यूज़िक हो गया, फैशंस हो गया, एंटरटेनमेंट हो गया, ठीक है। मैं इनकी एंटरटेनमेंट की जो कैटेगरी है वो यहाँ पे डाल देता हूँ। यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ पे सिंपल सा क्या करूँगा, इंडिया सेलेक्ट कर लूँगा।
ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इंडिया आ गया है। उसके बाद यहाँ पे ऑडियंस ऑप्शनल है, आपको डालना है तो आपके जो ऑडियंस है वो आप यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद लिंक का ऑप्शन आता है, ठीक है। तो अगर आपके पास दूसरा कोई सोशल मीडिया का कोई अकाउंट है, ये भी ऑप्शनल है, अगर डाल सकते हो तो डाल देना, नहीं डालना है तो कोई बात नहीं है, ठीक है। ये देखिए ये सारी लिंक है, आपके हिसाब से आप अगर कोई कोई दूसरा फेसबुक का अकाउंट हो गया, यूट्यूब का अकाउंट का लिंक हो गया, तो वो सारे यहाँ पर आप डाल सकते हो, तो वो डायरेक्टली लिंक ले लेगा, नहीं तो अगर इसको छोड़ देते हो तो भी ये सबमिट हो जाएगा। तो सिंपल सा यहाँ पे सबमिट के बटन के ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है, ठीक है। और जैसे ही सबमिट के बटन के ऊपर आप क्लिक करते हो तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एक दूसरा फॉर्म खुल के आएगा। यहाँ पे देखिए आपका लिख रहा है कि रिक्वेस्ट सबमिटेड करके, ये request to verify this account is currently under review, ठीक है। You can expect a response within thirty days, यानी कि तीस दिन के अंदर अंदर इसका रिस्पॉन्स आ जाएगा। और आपने जो फॉर्म भरा है उसको क्या है कि अंडर रिव्यू में दे दिया गया है, यानी कि अभी अंडर रिव्यू में है। और आपको अगर आपका सारा कुछ सही रहेगा तो आपको तीस दिन के अंदर अंदर ब्लू टिक मिल जाएगा। और अगर कुछ मिस्टेक आएगा तो वो आपको बता देंगे कि आपको ये ये प्रॉब्लम है, ये सॉल्व कर दीजिए, तो वापस से आपको वेरिफिकेशन बैच के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो वैसे तो मोस्ट ऑफ केस में तीस दिन के अंदर अंदर क्या है कि वो रिस्पॉन्स मिल जाता है और उसको ब्लू टिक भी मिल जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप वेरिफिकेशन बैच के लिए अप्लाई कर सकते हो और ब्लू टिक के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो ये वीडियो कैसा लगा, अगर इन्फॉर्मेटिव और बहुत अच्छा लगा तो मेरे चैनल Anam Logic को सबसे पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। और शॉर्ट वीडियो देखना चाहते हो तो नॉलेज ऑफ आसिम के ऊपर विजिट कीजिए, वहाँ पे टेक्नोलॉजी से रिलेटेड मैं शॉर्ट वीडियोस बनाता हूँ। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.